कच्चा चिठा में सबसे पहले गोगा मेडी हत्या कांट से जूड़ी इस वक्त की बड़ी खबर से शुरुआत करेंगी गोगा मेडी मडर केस की जाच में जुटी पुलिस ने इस मामले में एक छात्रा को गिरफतार किया है बहुत बड़ी खबर आ रही है जैपुर पुलिस कमिशनर बीजू जॉज जॉसिफ ने चात्रा की गिरफतारी की पुष्टी भी कर दी है दरसल आरूप यह है कि शूटर नितिन फॉजी हत्या से पहले पूजा सैनी के घर पर रुका था बोले इसके मुताबिक गिरफतार चात्रा का नाम पूजा सैनी है और वो टॉंक जिले की रहने वाली है पूजा सैनी और उसका पती हत्यारों की तसकरी का काम करते हैं उसमें इस हत्या कांड में शूटर्स को हत्यार मोया करवाने में एहम रोल निभाया था साथी सुखदेव सिंग गोगा मेडी की रेकी भी की गई थी तो ये गिरफतारी भी बेहद खास मानी जा रही है और हत्यार मोया करवाने में भी एहम किरदार इसका माना जा रहा है तो गिरफतारी यहां पर खो चुकी है सवालों की लंबी फैरस है गोगा मेडी हत्याकांड में एक छात्रा की गिरवतारी, पूजा सैनी इसका नाम बताया गया है, पूजा सैनी के घर पर एक शूटर रुका था, पूजा पर गोगा मेडी की रेकी कभी यहाँ पर गंभीर आरोप लगा है, अलाकिन आरोपों में कितनी सचाई है, जाच का दा बताया जा रहा है कि इसी के घर पर एक शूटर रुका था और अब यही बात बिल्कुल साफ नजर आने लगी है दरसल गोगा मेडी ना सिर्फ राजस्तान के अंदर लौरंस दिश्णोई गैंग के लिए मुसीबत बन चुके थे बल्कि गोगा मेडी की वजह से लौरंस की देहशत भी खत्म हो चुकी थी सुखदेव सिंग गोगा मेडी मुर्डर केस की हर हकीकत अब सामने आने लगी है बेखौफ हमलावरों की गोलियों का शिकार हुए सुखदेव सिंग गोगा मेडी की हत्या की वजह पता चल गई है बेखत खतरनाद गैंस्टर माने जाने वाले लौरंस बिशनोई और गोगा मेडी की दुश्मनी आखिर यों थी इस सवाल का जवाब भी मिल गया है सुखदेव सिंग गोगा मेडी आखिर क्यों लौरंस बिशनोई के गुर्गों की आँखों में चुप रहे थे इसका भी खुलासा हो गया है सुखदेव सिंग गोगा मेडी के कतल में सिर्फ दो शूटर्स का रोल नहीं है ये मर्डर बहुत प्लानिंग के साथ और बहुत शालाकी के साथ खास मकसद से अनजाम दिया गया था सुकदेव सिंग गोगा मेडी का कतल करने वाले दोनों शूटर्स के गिरफतारी के बाद पूछताच में हो रहे खुलासों ने पुलिस को भी हैरान कर दिया है दरसल सुकदेव सिंग गोगा मेडी के पूरे कतल की कहाने इन दो शब्दों में उलजी होई है दरसल इस पूरे मामले में जो जानकारी सामने आ रही है वो ये बता रही है कि ये पूरी लड़ाई लॉरेंस बिश्णोई गैंग और राश्ट्रिय राजपूर्ट करणी सेना के अध्यक्ष रहे सुकदेव सिंग गोगा मेडी के बीच चल रही थी लॉरेंस बिश्णोई गैंग और उसका ये पूरा सामराज्य चलाने के लिए बड़ी मात्रा में धनकिया उशक्ता होती है क्योंकि सुट्रों को रकम देने और आदूनिक हतियारों के खरीद की जरुरत है अपराद के सामराज्य को चलाने और अत्यादूनिक हतियारों के खरीद की खातिर लॉरेंस बिश्णोई गैंग बड़े पेमाने पर धंकिया देकर वसूली की प्लानिंग में लगा वाता जिन शूटर्स को सुगडेव सिंग गोगा मेरी के हत्या के मामले में गिरफ्तार किया गया है वो पूछताच में तमाम चौकाने वाले खुलासे कर रहे हैं सबसे बड़ी बात ये है कि नितिन फौजी और रोहित राठोर ये दोनों शूटर लॉरेंस बिश्णोई के खास बुर्गे रोहित गोदारा से जुड़े हुए थे गयांग ने राजस्थान में व्यापारियों से मोटी रकम यानि प्रोटेक्शन मनी वसूलने का जिम्मा अपने खास गुर्गे रोहित गोदारा को दे रखा था रोहित गोदारा ने अपना काम भी शुरू कर दिया था सूत्रों से पता चला है कि लोहित गोदारा व्यापारियों को धमकी दिलाने का काम कर रहा था लेकिन उसकी इस पूरे रोट मैप में सबसे बड़ी दीवार बनकर उबरे सुखदेव सिंग गोगा मेडी राजस्थान के रतंगड के एक बड़े व्यापारी जिनका नाम महिपाल है उनसे लॉरेंस बिश्णोई के गोरके रोहित गोदारा ने पचास लाख के रंगदारी मांगी रतंगड के व्यापारी महिपाल के सुखदेव सिंग गोगा मेडी से अच्छे रिष्टे थे सुखदेव सिंग गोगा मेडी राजस्थान का एक दवंग राजपूत नेता था जिसके पास धनबल और बाहुबल दोनों था सुखदेव सिंग के एक इशारे पर हजारों की भीड इखटा हो जाती थी यही बज़े थी कि रतंगड के व्यापारी को लगा कि सुखदेव सिंग के नाम का इस्तमाल कर लौरन विष्णूई गैंग के खौप से बचा जा सकता है इसलिए रोहित गोदारा की धंकियों को राजस्थान के रतंगड के व्यापारी महिपाल ने नजर अंदाज किया और ये जवाब दिया कि सुखदेव सिंगोगा मेडी ने लौरन्स विष्णूई को रंगदारी देने से मना कर दिया है ऐसे में लौरन्स विष्णूई गैंग के गुर्गे रोहित गोदारा को एक बहुत बड़ा जटका लगा क्योंकि इसकी वज़े से उसके गैंग का खौफ खत्म हो रहा था रोहित गोदारा और सोगदेव सिंगोगा मेडी के बीच रंजश यहीं से शुरू होती है और ये रंजश उस वक्त और ज्यादा बड़ी हो जाती है जब लौरन्स विष्णूई गैंग के गुर्गे चूरू, सीकर और जैपुर में भी रंगदारी मांगते हैं लेकिन इन तीनों इलाकों के व्यापारी भी रतनगड के व्यापारी महिपाल के रास्ते पर चलते हुए लौरन्स विष्णूई गैंग को रंगदारी देने से मना कर देते हैं इन व्यापारीों ने भी सुखदेव सिंगोगा मेडी का नाम लेकर रोहित गोदारा को रंगदारी देने से मना कर दिया अब देखा जाए तो यहाँ पर नाकामी का ठीक रहा रोहित गोदारा के सेर पर फूटने वाला था क्योंकि रोहित गोदारा Lorenz बिशनोई गैंग के लिए रंगदारी वसूली में नाकाम साबित हो रहा था इसकी वज़े सुखदेव सिंगोगा मेडि बन रहे थे इन हालातों में रोहित गोदारा ने सुखदेव सिंगोगा मेडि को रास्ते से हटाने का फैसला कर लिया रोल सामने आ रहा है यानि लॉरेंस बिश्चनुई के राजस्थान गैंग में नमबर वन रोहित गोदारा था और नमबर तो विरेंद्र शारण था सुक्देव सिंगोगामेडी के मन में रोहित गोदारा और उसके शूटर को लेकर कोई भी डर नहीं था उसकी वज़ा यह है कि दोनों ही पहले से एक दूसरे को जानते थे और दोनों ही आसपास के इलाकों के रहने वाले थे सुक्देव गोगामेडी राजस्तान के हनногоनगड के रहने वाले थे और रोहित गोदारा पडोस के बीकानेर के रहने वाले है दोनों कोई इस इलाके के लोग अच्छी तरह से जानते हैं लोरेंस गेंग के अधिकतर गुर्गे भी हनुमानगड बीका ने नागोर समेथ सेखावाटी इलाके के जादा हैं और यही वो इलाका है जो कर्णी सेना के प्रभाव वाला इलाका माना जाता है कर्णी सेना के कई पदादीकारी और कारेकरता इसी इलाके में प्रॉपर्टी क काम में लगेवे हैं एसी स्थिति में करनी सेना के लोग लॉरेंश गेंग के गुर्गों को जवाब देने में ज़्यादा सक्सम माने जाने लगे ऐसे में लॉरेंस बिश्णूई गैंग को लगा कि अगर सुखदेव सिंगोगा मेडी को रास्ते से हटा दिया गया तो करणी सेना के पदाधिकारियों और उनके कार्यकरताओं का मनूबल तूट जाएगा और व्यापारी लॉरेंस बिश्णूई गैंग को प्रोडेक्शन मनी यानि रंगदारी देने के लिए मजबूर हो जाएंगे बड़ी बात ये भी है कि रोहित गुदारा भले ही खुद को लॉरेंस बिश्णूई का खासमखास समझता था लेकिन सुखदेव सिंगोगा मेड़ी में कभी रोहित गुदारा को बहुत तवज्जो नहीं दी क्योंकी वो उसी के आसपास के इलाके का रहने वाला था और रोहित गुदारा को पहले से जानता भी था रोहित गुदारा विदेश में मौजूद है और ऐसी स्थिती में उसने सुखदेव सिंग गोगा मेडी को रास्ते से हटाने का ताम अपने नीचे राजस्थान में गैंग के नमबर टू मेंबर विरेंद्र चारण को सौपा विरेंद्र चारण ने गोरुगराम की जेल में बांद रौनी राजपूत और भवावानी संग से समपर्ख साथा और शूटर का इंतिजाम करने के लिए कहा इसके बाद रौनी राजपूट ने रोहित राठोर और नितिन फौजी को सुकदेव सिंगोगा मेडी का कतल करने के लिए चुना। नितिन फौजी ने 9 नवंबर को पुलिस के एक टीम पर फारिंग की थी। इस मामले में उस पर केस चल रहा था। और वो फरार था। लौरेंस बिश्णोई गैंग के द्वारा नितिन फौजी को ये भरोसा दिलाया गया। कि अगर वो सुकदेव सिंगोगा मेडी का कतल कर देगा तो उसको दुबाई शिफ्ट कर दिया जाएगा। और इस तरह से वो पुराने केस से भी बच जाएगा और विदेश में आराम से रह सकेगा। दुबाई शिफ्ट होने की लालच में नितिन फौजी इस सत्याकांड में फस गया। इस तरह बहुत आसानी से विदेशी धर्ती पर बैठे बैठे लॉरेंस दिश्टनोई के गुरगेर रोहित गोदारा और विरेंद्र चारण ने सुकदेव सिंगोगा मेडी के हत्या की पूरी रणनीति तयार कर दी। लेकिन खास बात ये थी कि रोहित गोदारा और विरेंद्र चारण के शूटर रोहित राठोर और नितिन फौजी एक दूसरे को जानते नहीं थे। हत्याखान के पांच घंटे पहले दोनों एक दूसरे से मिले थे। सुकदेव सिंगोगा मेडी की पैचान हो सके। इसके लिए रोहित गोदारा ने विरेंद्र चारण के जर्यें इन दोनों शूटरों के पास सुकदेव सिंगोगा मेडी की तस्वीर पहुचाई थी। राजस्तान के यापारियों के सामने एक मुश्किल ये भी थी कि वो कर्णी सेना को डोनेशन भी देते थे। एक मियान में दो तलवारे नहीं रह सकती। अब यापारियों को एक कुछ चुनना था। या तो वो कर्णी सेना को डोनेशन देते रे या फिर लोरेंस गेंग को प्रोटक्शन मनी दे। इन हालात में राजस्तान के यापारियों ने सुकदेव सिंग गोगा मेडी को दूरी समर्थन बनाये रखने की वज़ा से उनका लॉरेंस बिश्णोई गैंग के साथ सीधा संगर शुआ। सुकदेव सिंगोगा मेडी एक बड़े नेता और संगठन करता जरूर थे। लेकिन वो अपनी सुरक्षा के लिए सरकार और पुलिस के तंथ पर निर्भर जब सुकदेव सिंगोगा मेडी ने लॉरेंस बिश्णोई गैंग के द्वारा मांगी जा रही रंगदारियों का विरोध शुरू किया। तब ही से लॉरेंस बिश्णोई के गुरगे सुकदेव सिंगोगा मेडी को रास्ते से हटाने के लिए धंकिया दे रहे थे। लेकि दावा किया जाता है कि पुलिस अधिकारियों दारा इस फाइल को पास कराने के बाद भी राजिस्तान सरकार ने सुखदेव सिंग गोगा मेडी को सुरक्षा देने की फाइल को खारिज कर दिया ऐसे में सरकार की तरफ से सुखदेव सिंग को कोई सपोर्ट नहीं मिला और वो पास सिर्फ दो सुरक्षा कर्मी मौझूद थे। इस बात की जानकारी भी सुकदेव सिंगोगामेडी के हमलावरों रोहित राठोर और नितिन फौजी को मिल रही थी। क्योंकि नवीन शेखावत जोकी सुकदेव सिंगोगामेडी की जानत अचानता था। सुखदेव सिंगोगा मेडी की कमजोरी के बारे में इन दोनों हमलावरों को पूरी जानकारी दे रहा था शक तो ये भी जटाया जा रहा है कि नवीन सिंग शिखावत लौरेंस विश्णोई गैंग से हाथ मिला चुका था इस तरह लौरेंस विश्णोई गैंग ने रेकी करने के बाद बहुत आसानी से सुखदेव सिंगोगा मेडी को अपने रास्ते से हटा दिया बड़ी बात ये है कि सुखदेव सिंगोगा मेडी के हथ्या भी उस वक्त की गई जब अशोग गहलोत राजिपाल को इस्तीफा दे चुके थे और वो सिर्फ एक कार्रवाहक मुख्यमंत्री के तौर पर काम कर रहे थे यानि गोगा मेडी के मर्डर के लिए जो समय चुना गया वो भी एक शक पैदा करता है सवाल ये कि क्या लोरेंस विश्नुई गेंग आगे राजस्तान में यापारियों को धमका कर उनसे रंगदारी वसूल कर पाएगा और क्या यापारियों के बीच मौजूद डर कम हो पाएगा सुकदेव गोगा मेडी को रास्ते से हटाने के बाद क्या लोरेंस विश्नुई गेंग के गुर्गों का कबजा और देसत राजस्तान में काईम हो पाएगी इन सभी सवालों का जबाब आने वाले दिनों में मिलेगा क्योंकि अब राजस्तान में बीजेपी की सरकार बनने जा रही है और राजस्तान के नए मुक्षमंत्री के एक्षन से हिताय होगा कि लौरेंस ग्यांग राजस्तान में जड़े जमा पाएगा या नहीं